करनाल के लघु सचिवालय में नगर निगम से निकाले गए 198 कर्मचारियों द्वारा रोष प्रदर्शन किया गया। कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों का ज्ञापन जिला प्रशासन को सौंपा गया। नौकरी से निकाले गए कर्मचारियों ने कहा कि बार बार जिला प्रशासन एवं निगम प्रशासन को अनुरोध करने के बाद भी 198 कर्मचारियों को नौकरी पर नहीं लिया जा रहा, जिससे उनको रोजी रोटी के लाले पड़े हुए हैं। उन्होंने प्रशासन से अनुरोध किया कि हटाए गए कर्मचारियों की सेवाएं दोबारा से बहाल की जाएं। इस मौके पर कर्मचारियों की ओर से नगर पालिका कर्मचारी संघ के सदस्य ने जानकारी देते हुए कहा कि कोरोना काल में कर्मचारियों द्वारा बेहतर सेवाएं दी गई हैं, परंतु अब इनको नौकरी से निकाला जा रहा है, जो बेहद निंदनीय है। इसी मांग को लेकर आज वह जिला उपायुक्त से मिलने लघु सचिवालय पहुंचे ताकि इन कर्मचारियों को भी दोबारा से रोजगार मिल सके। इस अवसर पर कर्मचारियों द्वारा नारेबाजी भी की गई।
पेरोल पे लिया जाए और प्रशासन से बार बार विनती यही करते हैं, जो सभी कर्मचारी कोविड की महामारी में भी अपनी अहम भूमिका निभाई है इन्होंने, तब भी प्रशासन हाथ पे हाथ रख के बैठा है, हमारी कोई सूझबूझ नहीं रह रहा। हम सभी के पास जा लिए, डीसी साहब पे हम जा लिए, रेणुबाला साहब पे जो करनाल की मेयर है उनके पास हम गए, अग्गी साहब जो डिप्टी मेयर बने उनके पास हम गए, खट्टर साहब को आज हमने डिमांडर दिया है आज भी जो सीएम विंडो में के माध्यम से, परंतु चलते चलते हमें ये लेटर दे पाए, हम बात नहीं हमारी उनके पास हो पाई। तो मेरा मानना कहना यही है, जितने भी 200 कर्मचारी रह गए इनको भी पेरोल पे लिया जाए। डीसी साहब का कहना यही था भाई 1029 कर्मचारी मेन पावर में काम कर रहे थे ठेके प्रथा में, सरकार के लेटर जारी होने के कारण उनमें से 757 कर्मचारी लिए गए हैं, 200 ऐसे ही छोड़ दिए हैं। इनको भी जल्द से जल्द कर्मचारियों को पेरोल पे लिया जाए, अन्यथा ठेकेदारी को बढ़ावा ना दिया जाए, ठेकेदारी को बढ़ावा ना दिया जाए और पेरोल के ये भी हकदार है, इनको पेरोल पे लिया जाए।
कर्मचारी एकता, कर्मचारी एकता।
मेरी बार बार यही विनती है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.